नमस्कार, बहुत स्वागत आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. दिनांक 30 अक्टूबर छोटी दिवाली, आज दोपहर एक बज के पंद्रह मिनट तक त्रयोदशी बची है, तो एक पंद्रह से पहले जो लोग कुछ धनतेरस के कार्य निपटाना चाहें वो निपटा सकते हैं। उसके बाद चतुर्दशी का पर्व मनवाएं। नरक चतुर्दशी, जिसमें कूड़े के ढेर पर भी दीपक प्रज्वलित किया जाता है, यमराज के लिए भी दीपक निकाला जाता है, उनकी भी पूजा की जाती है। ऐसे विशेष पर्व का आज आयोजन रहेगा और कल रात्रि वेला में लक्ष्मी पूजन किया जाएगा 31 तारीख को। कुछ लोग एक को भी दिवाली मना रहे हैं, वो उनकी श्रद्धा है। एक को अगर मनाना है तो आप शाम छः बजकर सोलह मिनट से पहले पहले जो करना है दिवाली से संबंधित कर लीजिएगा। शाम छः बज के सोलह मिनट के बाद शुक्ल पक्ष प्रतिपदा का जो है लग जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं और अब शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। कार्तिक माह कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि है आज दोपहर एक बज के पंद्रह मिनट तक। इसके बाद चतुर्दशी तिथि का उदय। चंद्रमा कन्या राशि में, नक्षत्र आज का हस्त रहेगा, ये चंद्रमा का नक्षत्र है और योग रहेगा वैधृति। तदनुसार दिनांक 30 अक्टूबर दिन बुधवार। बुधवार के दिन राहुकाल का समय दोपहर 12 से 1:30 और गुलिक काल का समय सुबह 10:30 से 12। जैसा कि आप लोग को विदित है, राहुकाल नए और शुभ कार्यों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित होता है। गुलिक काल नए और शुभ कार्य बिल्कुल आप कर सकते हैं, कार्य आपके बन जाते हैं, सकारात्मकता बढ़ जाती है।
तो मेष से लेकर मीन तक आज का दिन आपके लिए कैसा बीतने वाला है, दिन को कैसे शुभ किया जाए, इसकी पूरी जानकारी पूरा विस्तार से हम आपको अब बताने जा रहे हैं आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, कुछ कार्य आज थम जाएंगे, रुक जाएंगे। शिक्षा की स्थिति में आज रुकावट आएगी, मन बेचैन रहेगा, व्यथित रहेगा। व्यापार आपके लिए आज अनुकूल स्थितियों में आ सकता है। बिजनेस के लिए आप प्रयास करते हुए सफलता प्राप्त करेंगे। प्राइवेट सेक्टर की चिंता कदापि ना करें, कुछ न कुछ आपके लिए अनुकूल स्थिति अवश्य आएगी। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभ परिणाम आपको प्राप्त होंगे। आज स्थितियां पक्ष में हैं। दाम्पत्य जीवन गजब का फल देगा, हर कदम पर अनुकूलता प्रदान करेगा, शुभता प्रदान करेगा। स्वास्थ्य के मामले में खांसी जुकाम के साथ साथ पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग की बात करें तो आज उल्टी हथेली पे सरसों का तेल रख लें और यमराज का ध्यान करते हुए किसी पौधे के नीचे डालें। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृषभ राशि, बिल्कुल सकारात्मक दिन रहेगा आज। शिक्षा बहुत अनुकूल है, पढ़ाई में किसी प्रकार की समस्या नहीं आएगी। व्यापार थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव दे रहा है, बिजनेस पर आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। प्राइवेट सेक्टर नुकसान भी देगा और परेशान भी करेगा, लेकिन सरकारी क्षेत्र नए आरंभ की तरफ इशारा करता है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता आपको अवश्य प्राप्त हो रही है। दाम्पत्य जीवन कई तरह से आपको प्लस माइनस देगा। दाम्पत्य जीवन में वृषभ राशि वालों के लिए आज संतान के विषय पर कुछ उतार चढ़ाव महसूस होगा, थोड़ा संभल कर कदम बढ़ाने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो स्थितियां आज हेल्थ इशू कुछ न कुछ बढ़ रहा है, स्वस्थ महसूस नहीं करेंगे आप। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज प्रयोग के तौर पर तीन चुटकी पीली सरसों अपने सर से उल्टा वारें और किसी पौधे के नीचे रख दें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत बावन। मिथुन राशि, मानसिक रूप से आज कई तरह से आप मुश्किलों में घिर रहे हैं। आज मन आपका बहुत व्यथित है, बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। शिक्षा अनुकूल है, शिक्षा की स्थिति अच्छी है, मजबूती प्राप्त हो रही है। व्यापार थोड़ा उलझन दे रहा है, बिजनेस की स्थिति को संभालें और शुभ परिणाम की तरफ आगे बढ़ें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए एक नए सकारात्मक पॉइंट को जागृत करता है। प्राइवेट सेक्टर में शुभता अचानक से जागृत होगी। सरकारी क्षेत्र थोड़ा इधर उधर की चीज़ों से आपको परेशान करेगा। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ तालमेल बिठाने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में मिथुन राशि, हृदय से संबंधित ब्लड प्रेशर, हृदय गति, बीपी, रक्तचाप आदि दिक्कतें आज आएंगी। क्या प्रयोग करना चाहिए आज? तीन चुटकी नमक सर से उल्टा वार कर कहीं पौधे के नीचे डालें। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत चौवन। कर्क राशि, मन बहुत मजबूत रहेगा आज आपके लिए, चीजें बहुत सकारात्मक और सुलझी हैं। पढ़ाई अच्छी करेंगे आप, मेहनत का पूर्ण परिणाम प्राप्त होगा। शिक्षा की स्थिति हर तरह से आपके लिए अनुकूल है। व्यापार टफ सिचुएशन दे रहा है, बिजनेस चैलेंजिंग है, थोड़ा संभलने की जरूरत है। प्राइवेट सेक्टर वालों को सोच समझकर निर्णय लेना होगा। अकस्मात किसी न किसी मोड़ पर आपके लिए मुश्किलें आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र गजब का है, दिव्य परिणाम दे रहा है, अनुकूल परिणाम दे रहा है। दाम्पत्य जीवन कुछ नए शुरुआत की तरफ इशारा करता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी की शिकायत, डाइजेशन की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर ओम दुम दुर्गायै नमः, माँ दुर्गा के इस मंत्र का तीन बार जाप कर लीजिए बस। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत बावन। सिंह राशि, चंद्रमा आए आज द्वितीय भाव में, द्वादशेश का नक्षत्र हस्त है आज, चंद्रमा का नक्षत्र है। पढ़ाई में बहुत उतार चढ़ाव महसूस होगा आपको, शिक्षा बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। व्यापार बेहतर परिणाम की तरफ आगे बढ़ेगा, बिजनेस की चिंता कदापि न करें। प्राइवेट सेक्टर कुछ इधर उधर से आपको परेशानी में डालने के लिए आ गया है। प्राइवेट सेक्टर पर बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है।
सरकारी क्षेत्र मुश्किलों से बाहर निकालेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में हर प्रकार की मुश्किल से बाहर निकलेंगे। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ संभलते हुए कदम बढ़ाएं। पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी उलझन पैदा करेगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर सिंह राशि वालों को आज एक लौंग सरसों के तेल में डुबोकर सर से तीन बार वामावर्त वार कर किसी पौधे के नीचे रख दें। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत चौवन। कन्या राशि, चंद्रमा आपकी ही राशि में है और नक्षत्र है एकादशेश का। पढ़ाई उतार चढ़ाव से आज युक्त है। शिक्षा बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, कई तरह से आपको परेशान कर सकती है। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में आपके लिए अवसर अच्छे मिल रहे हैं, कुछ बेहतर परिणाम आगे बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजगता अनिवार्य है, परिस्थितियां पक्ष में रहेंगी। सरकारी क्षेत्र इधर उधर की बातों से आपको उलझाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर को संभालने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ चीज़ों को संतुलन में लाने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज कन्या राशि वालों को शुगर और हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज नरक चतुर्दशी स्पेशल प्रयोग हम बता रहे हैं। अपने मस्तक पर सरसों के तेल का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। तुला राशि, द्वादश के चंद्रमा के साथ सूर्योदय प्राप्त करेंगे आज। मन थोड़ा सा बेचैन रहेगा, बारहवें का चंद्रमा है, आज बहुत अच्छा महसूस नहीं करेंगे। प्रातःकाल ही किसी प्रकार की अप्रिय समाचार से मन खिन्न हो सकता है। विद्यार्थियों के निमित्त आज संघर्षपूर्ण दिन दिखाई देता है। विद्यार्थी वर्ग को आज बहुत सावधानी पूर्वक अपने दिनचर्या का संवर्धन करना चाहिए। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में आपको आज शुभता मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति अचानक से थोड़ा सा डावाडोल जाती है। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार से आपके लिए अनुकूल है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभत्व आपको अवश्य प्राप्त होगा। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो तुला राशि वालों के लिए आज अचानक किसी न किसी मोड़ पर आपको इम्बैलेंस करता है। स्वास्थ्य कमर दर्द, हड्डी की समस्या आज दिखाई देती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पे लाल चंदन लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। चर्चा वृश्चिक राशि की। पढ़ाई बहुत दिव्य है, शिक्षा में अवश्य आपको बड़ा विस्तार मिलेगा। व्यापार के लिए संघर्ष चलेगा, बिजनेस आज पैसा कहीं ना कहीं ब्लॉक होगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नई नौकरी की संभावनाएं बनती हैं। आज कुछ अच्छा करने की चाह को पूरी करेंगे आप। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा डिस्टर्ब करेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में रिस्क नहीं लेना है। कार्य में जो भी आपको भार मिले उसका जो निर्वहन है वो अच्छे से करिए। दाम्पत्य जीवन इधर उधर की चीज़ों में आपको उलझन देगा, संभल कर चलने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो खांसी जुकाम की शिकायत और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज मस्तक पर अपने लौंग का भस्म लगाइए। वृश्चिक राशि। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। धनु राशि। चंद्रमा की स्थिति दसम भाव में आई। पढ़ाई में बहुत इम्बैलेंस रहेंगे आज, मन बड़ा खिन्न रहेगा, बहुत इधर उधर की बातें बेचैन करेंगी, कुछ व्यक्तिगत मसलों पर भी आज परेशान रहेंगे। पढ़ाई में थोड़ा इधर उधर की चीज़ें उलझा रही हैं। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस पर आपको फोकस करने की आवश्यकता है, बेहतर आगे बढ़ेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के थोड़ा सजगता दिखाने की आवश्यकता है, सजग रहिएगा। सरकारी क्षेत्र मुश्किलों में आपको पैदा करेगा, मुश्किल में डालेगा। गवर्नमेंट सेक्टर अचानक से मुश्किल पैदा कर रहा है। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ तालमेल सेट करने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर लाल चंदन लगाकर पीली सरसों सर से वारें तीन बार और किसी पौधे के नीचे डाल दें। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। मकर राशि, यहाँ भाग्य स्थान पर चंद्रमा आ गए। अनुकूल स्थितियां हैं। शिक्षा के मामले में आपके लिए बहुत सकारात्मक अनुकूलता है। व्यापार अचानक से कुछ मुश्किल पैदा करेगा, थोड़ा संभल कर चलने की जरूरत है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के बहुत अच्छी स्थिति नहीं है, सावधान हो जाइएगा। नौकरी में उतार चढ़ाव बढ़ेगा आज, बॉस के साथ विवाद हो सकता है। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार से आपके लिए शुभ है। मेहनत का पूर्ण परिणाम आपको प्राप्त होगा। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता आपको अवश्य प्राप्त होगी। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो पति पत्नी के बीच तालमेल इधर उधर की चीज़ों से आपको परेशान कर सकता है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर उल्टी हथेली पर तीन बूंद सरसों का तेल और एक चुटकी नमक डालिए, मध्यमा को स्पर्श करिए। ओम यम घंटाय नमः, ओम यम घंटाय नमः, ओम यम घंटाय नमः और कंठ को छू दीजिए। सामग्री को पौधे के नीचे डालें। आज का दिन परम कल्याणप्रद रहेगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत पचपन। कुंभ राशि, यहां चंद्रमा आए अष्टम भाव में, उतार चढ़ाव बढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। आठवां घर कष्ट का होता है, दुखों का होता है। पढ़ाई हर कदम पर आपके लिए आज एक आदर्श स्थापित करेगी। शिक्षा की चिंता कदापि न करें। व्यापार दिव्य है, बिजनेस में आपके लिए अनुकूल स्थितियां रहेंगी। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज ईश्वरीय कृपा दे रहा है, सकारात्मक परिणाम दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में सुधारने के लिए, गवर्नमेंट सेक्टर को सुधारने के लिए आप कुछ बड़ा कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के साथ तालमेल अद्भुत करेंगे आप, शुभ करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन की समस्या और पेट की दिक्कत हो सकती है। आज प्रयोग के तौर पर नरक चतुर्दशी स्पेशल प्रयोग बता रहे हैं आज सभी राशियों वालों को।
एक लौंग जो मोटा वाला भाग, फूल वाला भाग होता है, उस पर सरसों का तेल एक बूंद टपकाइए, माथे से छुएं, यमराज को याद करें और पृथ्वी पे कहीं डाल दें। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत बावन। अंतिम राशि मीन, यहां चंद्रमा आए अब सप्तम भाव में। पढ़ाई आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम की तरफ इशारा करती है। शिक्षा में सुधार हो रहा है, अवश्य लाभ होगा। व्यापार के लिए थोड़ा संघर्ष चलेगा, संभल कर चले। प्राइवेट सेक्टर इधर उधर की चीज़ों में आपको परेशान कर सकता है। सरकारी क्षेत्र को बैलेंस करने का प्रयास करिए। दाम्पत्य जीवन में चंचलता घातक रहेगी, एक दूसरे को समझने की कोशिश करिएगा। आज का दिन स्वास्थ्य के मामले में जुकाम खांसी बढ़ा सकता है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज नरक चतुर्दशी स्पेशल प्रयोग, एक फिंगर में अपने इंडेक्स में नमक लगाइए, सरसों के तेल को स्पर्श करिए और उल्टे पांव के तलवे को स्पर्श कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत चौवन, फिफ्टी फोर। राशियों के विषय में विस्तार से जानने के उपरांत चर्चा करेंगे अब आगे आज के स्पेशल शुभ सक्सेस की। की अंगूठे पर, दाहिने हाथ के अंगूठे पर केसर और देसी घी लगाकर अपने मस्तक को स्पर्श कर लें। अब आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष, पा, वृषभ, का, मिथुन, वा, कर्क, हा, सिंह, जा, कन्या, ला, तुला, भा, वृश्चिक, ठा, धनु, था, मकर, रा, कुंभ, सा, मीन, या। और चलते चलते दिनांक 30 अक्टूबर का आज का आयुष्मान भव। ऐसे लोग जिनका आज जन्मदिन है, जन्मदिन की शुभकामनाएं। एक माला गायत्री मंत्र का जाप करिएगा, किसी जरूरतमंद को खाना खिलाइएगा, रुद्राभिषेक करवाइएगा। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, किसी बच्चे को पाठ्य सामग्री दें, किसी कन्या के विवाह में मदद करें। तीन बरगद के पौधे पति पत्नी मिलकर दोनों एक हाथ लगाएं और कहीं लगा दें, बस।
आज के अंक में इतना ही, अनुमति दीजिएगा और 10-11 नवंबर को जयपुर का अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।